नमस्कार साथियों, आज का सेशन बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव एंड मजेदार होने वाला है क्योंकि आज हम बात करेंगे alexander के बारे में। इनको एक खिताब दिया जाता है Alexander the Great, लेकिन आज हम बात करेंगे कि क्या Alexander the Great असल मायने में ग्रेट थे। यहां पर मैं ये वीडियोस बना रहा हूं साथियों एक सिक्के के दो पहलू के हिसाब से। जैसे मैंने इसके पहले अशोका के ऊपर भी एक वीडियो बनाया था, वो महान थे, उन्होंने बहुत महान काम करे थे, लेकिन जैसे एक सिक्के के दो पहलू होते हैं वैसे ही वो दूसरा पहलू भी जानना आवश्यक है। ये वीडियोस कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट करने के लिए नहीं है, लेकिन आपको बस एक दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू देने के लिए है, जिसके बाद हम कुछ, हम खुद सोच समझ के उसके कुछ निर्णय के ऊपर आ सके। उसी हिसाब से ये alexander वाला भी वीडियो है, इवन ही वॉज ग्रेट, लेकिन वैसे ही इनके कार्यकाल में कुछ ऐसे घटनाएं घटित हुई हैं जिसके वजह से इनकी निंदा की जाती है और वो चीजें हमें जानना आवश्यक है क्योंकि कॉमन सोर्सेज से हमें ये चीज पता नहीं चलती है। यहां पर कोई गुमराह करने की वाली बात नहीं है, this is just for educational purposes. तो let's just start with it. Alexander का जन्म मैसिडोनिया के अंदर हुआ था। इनके फादर फिलिप द सेकंड थे एंड इनकी मदर क्वीन ओलंपियास थी। इनके फादर का डेथ होने के बाद ये राजा बन जाते हैं, that is at the age of 20 years, and उसके बाद ये अपना एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी शुरू करते हैं क्योंकि इनके लाइवलीहुड में ये बहुत उम्दा टीचर्स से इन्होंने सीख लिया था एंड बहुत इंक्विजिटिव नेचर था इनका, जिज्ञासा पूर्वक व्यक्ति थे जो पूरे दुनिया घूमना चाहते थे उस, एंड उनमें से एक टीचर थे एरिस्टोटल, जिसके और जब ये राजा बन गए उसके बाद इन्होंने शुरू किया अपना एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी एंड जब तक इनकी मृत्यु नहीं हो गई इन्होंने इतने बड़े एरिया तक इन्होंने एक्सपांशन कर लिया था, that is Pakistan तक के एरिया तक ये आ चुके थे। लेकिन इस एक्सपांशन के दौरान बहुत सारे ऐसे कंट्रोवर्सीज हुए इनके बारे में जिसके वजह से इनके ऊपर सवाल उठते हैं, इनके ग्रेटनेस के ऊपर सवाल उठते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इनके जो पूरे कार्यकाल में बहुत सारे ऐसे जनरल्स थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इनके मृत्यु से पहले उनकी मृत्यु हो गई। बहुत काबिल जनरल्स जो शायद इनसे भी बहुत ज्यादा काबिल थे, शायद उनकी भी डेथ हो गई और बहुत मिस्टीरियस कंडीशंस में हुई है। इसकी वजह से बहुत सारे इतिहासकार इसके ऊपर सवाल उठाते हैं। और साथियों मैं आपको बता दूं, मैं यहां पर जो भी बात कर रहा हूं वो मैं अपने मन से नहीं बात कर रहा हूं। जो भी इतिहासकारों ने और स्कॉलर्स ने alexander के ऊपर अपने बड़े-बड़े किताबें लिखी हैं उसको सोर्स लेके मैं यहां पर बात कर रहा हूं। जैसे कि जस्टिन हो गए, बैडियन हो गए, वर्थिंगटन हो गए, ठीक है, हैमंड हो गए, इन सबको रिसर्च करके मैं यहां पर बात कर रहा हूं। अब आइए इनके उन कंट्रोवर्सीज के बारे में बात करते हैं जो सवाल उठाते हैं कि क्या the Alexander the Great is really the great. सबसे पहला थियरी कॉन्स्पिरेसी का यह है कि assassination of king Philip two, जो alexander के फादर होते हैं। ऐसा कहा जाता है कि alexander को पता था कि इनके father king Philip the second का डेथ एंड असैसिनेशन अटेम्प्ट होने वाला है और इन्होंने उस चीज के बारे में कुछ नहीं किया। बोला जाता है कि इनकी जो मदर थी क्वीन ओलंपियस, वो खुद फिलिप को मरवाना चाहती थी एंड आफ्टर द डेथ ये वो alexander को किंग बनाना चाहती थी। एंड उस टाइम पे द फिलिप द सेकंड की एक और वाइफ थी क्लियोपाट्रा, उनकी भी उसके बाद मृत्यु करवा दी गई जैसे ही alexander राजा बन जाते हैं। अब पॉइंट ये है कि नाइफ को स्टैब करने के बाद जो किलर जब भाग रहा था वहां से, रेडी, ऑलरेडी रेडीमेड हॉर्सेस वहां पर रुके हुए थे उन किलर्स के लिए। अब वो हॉर्सेस वहां पर किसने लगाए?
अगर कोई एडमिनिस्ट्रेशन या कोई हाई लेवल ऑफिशियल मदद नहीं करेगा तो ऑब्वियसली हॉर्सेस वहां पर लगेंगे नहीं। तो ये पॉइंट ऑफ व्यू से ये कॉन्स्पिरेसी थियरीज निकल के आती है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे मिलिट्री जनरल्स थे जिनकी मृत्यु यहां पर alexander द्वारा कराई गई। एक उनमें से सबसे पहला मृत्यु होता है अटालोस का। He was a very brilliant military officer, commander थे, लेकिन जैसे ही alexander यहां पर राजा बनते हैं, आफ्टर दैट अटालोस रिबेलियन का सोचते हैं alexander को हटाने के लिए, लेकिन वो समझ जाते हैं रिबेलियन करना उचित नहीं है। लेकिन जब ये बात पता चलती है alexander को कि अटालोस ने सोचा लेकिन वो पीछे हट गया रिबेलियन से, तभी भी पीछे हटने के बावजूद भी alexander ने उसको मार दिया। अब क्यों मारा? तो स्कॉलर्स यहां पर अतीत की एक घटना को हाईलाइट करते हैं। जब फिलिप द सेकेंड राजा रहते हैं और फिलिप द सेकेंड के एक कमांडिंग जनरल रहते हैं अटालोस, तो एक पार्टी के दौरान alexander ने पिया हुआ था, अटालोस ने भी पिया हुआ था, तो इन दोनों के बीच में बहस हो जाती है और उस टाइम पे alexander के फादर फिलिप द सेकेंड तलवार निकाल देते हैं alexander के खिलाफ। तो शायद alexander को इतना गुस्सा आ गया था उस टाइम पे और वो उस गुस्से को बचा के रखा था उन्होंने। तो इसके राजा बनने के बाद अटालोस ने जब रिबेलियन सोचने का वापस ले लिया तभी भी इसको मार दिया गया। तो शायद पुराने गिले शिकवे ठीक करने के लिए इसने अटालोस को मार दिया। That is the second conspiracy theory. इसके अलावा दो व्यक्ति थे उस पर्टिकुलर टाइम पे, that is the Parmeno and Philotas. इन दोनों की जब डेथ हो जाती है ना, उस टाइम पे भी alexander को क्रिटिसाइज किया जाता है। अब यहां पर असल मायने में होता क्या है कि इन दोनों में से ये दोनों भी बहुत उम्दा मिलिट्री कमांडर्स थे और जब पर्शिया को लेने के बाद, कब्जा करने के बाद जब alexander को एशिया के ऊपर हमला करना था, उस टाइम पे इसने इन दोनों की हत्या कर दी थी because of due to various other reasons. अब ये जब हत्या करी गई तो alexander के डिसीजन मेकिंग स्किल्स के ऊपर सवाल उठते हैं कि भाई तुम एशिया के ऊपर हमला करने वाले हो जहां पर बहुत अमेजिंग फाइटर्स हैं और उनको लड़ने के लिए तुम्हें भी तो अच्छे कमांडर्स चाहिए ना, और उसी टाइम पे तुम अपने सबसे पावरफुल कमांडर्स की हत्या कर रहे हो, तो आपके डिसीजन मेकिंग स्किल्स के ऊपर सवाल उठेंगे। अब इस टाइम पे क्या हुआ था कि एक की हत्या क्यों करी जाती है पेरमेरो की, क्योंकि जब पर्शिया को हराया गया उस टाइम पे पर्शिया के खजाने से, दैट इज डैरियस के खजाने से एक लाख अस्सी हजार टैलेंट्स ऑफ गोल्ड निकाला गया और alexander ने पेरमेरो को बोला था कि भाई ये एक लाख अस्सी हजार टैलेंट्स ऑफ गोल्ड जो है वो तुम छुपा के इस जगह पर लेके चले जाओ। और वो जब लेके चले गया उसके बाद भी उसकी हत्या कर दी गई। और स्कॉलर्स यहां पर बोलते हैं कि alexander को लग रहा था कि एक लाख अस्सी हजार टैलेंट्स ऑफ गोल्ड जगह का पता इस पेरमेरो को पता है, तो अगर कल उठ के उसके मन में आया कि alexander के खिलाफ विद्रोह करना है तो उसके पास इतना पैसा है कि वो मेरे खिलाफ विद्रोह कर सके, तो इसीलिए उसको मार दिया गया। और इस व्यक्ति ने उसकी बहुत मदद करी थी। इसके अलावा बोलते हैं ना कि अपने भाई जैसे दोस्त की हत्या कर दी alexander ने, and that is going to be the Clitus. Clitus वही व्यक्ति है जिसने alexander की कई दफा जान बचाई थी। एक बार alexander मरने ही वाला था दुश्मन के स्वॉर्ड से, तब तक इस व्यक्ति ने उस दुश्मन के हाथ काट दिया और alexander को बचा लिया। लेकिन तो भी alexander ने इसे भरे पार्टी में भाला फेंक के उसके सीने में भाला चले गया और उसको मार दिया, और वो भी अपने युद्ध से पहले।
तो अगेन यहां पर Alexander शराब में था, शराब के नशे में था। सो आफ्टर बीइंग इंटॉक्सिकेटेड इसके अंदर इतना गुस्सा था कि इसने भाला फेंक के अपने बहुत काबिल दोस्त को और मिलिट्री जनरल को मार दिया इसने। तो अगेन डिसीजन मेकिंग स्किल्स के ऊपर सवाल उठते हैं साथ। तो यहां पर ये हमने देखा कि कुछ लोगों की इसने इंडिविजुअल लोग जो पावरफुल थे उनकी हत्या कर दी। तो इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में जो स्टेटमेंट बोला कि बहुत सारे ऐसे नियर वंस थे इसके जिसको इसने मरवा दिया बहुत मिस्टीरियस कंडीशन में। अब ये थियरीज है, ठीक है, these are theories, मैं इसको एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहा हूं, स्कॉलर्स के हिसाब से है जिसके ऊपर प्रोज एंड कॉन्स है, डिबेट्स चल रहे हैं। तो this is just a one पहलू। इसके अलावा अभी तक हमने एक एक लोग, एक एक व्यक्तियों की मृत्यु की देखी। अब यहां पर हम बहुत सारे लोगों की मृत्यु की बात देखेंगे। वो मृत्यु कैसे? आफ्टर जब हाइडास्पिस में, that is India के अंदर जब पोरस के साथ जंग होने के बाद जब ये वापस जा रहा था तो बीच में एक गेद्रोसियन डेजर्ट आता है। ये गेड्रोसियन डेजर्ट अपने आप में ही एक रेगिस्तान जैसा एरिया है जहां पर कोई भी जाता है तो उसकी मृत्यु निश्चित जैसी हो जाती है। और यहां पर पहले से सेइंग्स थे कि बहुत पावरफुल लोग इस डेजर्ट में जब गए, इसको पार करने की कोशिश करी तो बहुत मृत्यु हुई थी और बेयरली वो सरवाइव कर सके। इस टाइम पे ये लोग जब यहां से वापस जा रहे थे तो Alexander ने अपने साथियों, अपने सोल्जर्स को बोला कि हम यहीं से जाएंगे। और जब एंड में वो लोग निकले इस डेजर्ट के बाहर तो barely a little population survived of all the soldiers, क्योंकि सबकी मृत्यु हो चुकी थी यहां पर। पानी, अलग अलग थियरीज यहां पर आते हैं, लोगों के पास पानी नहीं था, खाना नहीं था, इसके अलावा फ्लैश फ्लड्स आ गए थे, ठीक है। तो इस वजह से तो यहां पर क्या बोला जा रहा है कि Alexander को पता था कि बहुत सारे लोग यहां पर पेरिश हो गए, लेकिन तो भी Alexander अपने ईगो के वजह से इस डेजर्ट को क्रॉस करने की बात करता है। So that is another mistaken decision making Alexander, जिसकी वजह से उसके सेना के बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई। इसके अलावा Alexander के बारे में प्लूटार्क एक हिस्टोरियन है जो बोलते हैं कि Alexander को पीने की बहुत ज्यादा आदत थी और पीने के बाद वो बहुत अलग अलग डिसीजंस ले लेते थे, बहुत हेस्टी डिसीजंस ले लेते थे, जैसे कि अटालुस के साथ हेस्टी डिसीजन लिया गया, इसके बाद क्लाइडस के साथ हेस्टी डिसीजन लिया गया। और इसके अलावा सबसे बड़ी बात तो ये थी कि इसका हेस्टी डिसीजन ये था, पीने के बाद, इंटॉक्सिकेट होने के बाद इसने पेरिप्लस जो पर्शिया का मेन सिटी था उसको इसने जला दिया और ये इंटॉक्सिकेंट नेचर में डिसीजन लिया था इसने। इसके अलावा एक और सिटी स्टेट था, जब इसने उसके ऊपर जीत हासिल कर ली थी उसके बाद बस एक खबर फैलाई गई कि Alexander मर गया है, और उस खबर के बाद इस थेब्स सिटी स्टेट के लोगों ने विद्रोह कर दिया और Alexander ने बस ये खबर फैलवाई थी कि देखने के लिए, और तब वो आता है इस सिटी स्टेट के विद्रोहियों को दबाने के लिए। उस टाइम पे इसने सारे पुरुषों की यहां पर हत्या कर दी, हजारों में लोगों को मार दिया, महिलाओं को एंस्लेव किया, बच्चों को एंस्लेव किया। Does a great king does this? India के अंदर क्या कभी किसी ग्रेट किंग ने ऐसा किया है? That is the point that I am trying to make. Okay, so ये थेब्स वाला एंगल था। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो ये जो अभी हमने गिद्रोसिया वाला चीज देखा कि यहां पर डेथ होने के बाद, सच्चाई पता चलने के बाद भी इसने क्रॉस किया। क्यों? क्योंकि यहां पर Alexander ईगो था Alexander में, और उसने ये सोचा था कि he was the son of the god. उसके जीवन में ये चीज उसको सिखाया गया था बाय his mother queen Olympias कि वो बेटा था ज़्यूस का।
ऐसा बोला जा रहा था कि जब इनकी शादी हुई थी किंग फिलिप द सेकंड से, तब एक लाइटनिंग इनके पेट के ऊपर स्ट्रक किया, दैट इज ज़्यूस का lightning, the thunder god, and उसके बाद पैदा हुआ था alexander. तो alexander को यह था कि yes I am the son of the god और इसके लिए मैं, मैं ही सबसे ज्यादा पावरफुल हूं इस पूरे दुनिया में। तो ऐसा उसने यकीन करवाया था और खुद में यकीन रखता था। इसके लास्ट में alexander ने पूरे एरियाज को कैप्चर कर लिया, बहुत बड़ा एरिया बनाया इसने। जब ये इतना बड़ा एरिया बना रहा है, इसके मृत्यु के बाद क्या है यहां का गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन, उसने कभी इसके बारे में सोचा ही नहीं, बिकॉज वो इस जीवन के बारे में सोच रहा था। The idea was in this life जितना एरिया हम बना सके, जितना कोई अगर पावरफुल रहेगा उसी को राज करने का अधिकार है, और वो यहां पर अपने पावर को दर्शाने की कोशिश कर रहा था। तो साथियों ये थे कुछ क्रिटिक्स। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए ही है, मैं आपको एक दूसरा पहलू देने का प्रयास कर रहा हूं, अशोका या alexander के बारे में कुछ नेगेटिव बात फैलाने की बात नहीं कर रहा हूं। सो बी वेयर प्लीज, इसको एजुकेशनल पर्पस से ही लीजिए। सो आज का ये सेशन हम यहीं पर खत्म करेंगे। I hope you guys understood कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि alexander के अच्छाई के साथ साथ कुछ बुराई भी है जिसे जानना बहुत आवश्यक है। So end this session with this particular note. Thank you everybody for watching. Do like, share and subscribe. Thank you.